So hey guys Arjit here और आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Chainsaw Man Series के अब तक के सबसे इंटेंस आर्क को, जो कि है Control Devil Arc या फिर कह लो Makima arc. Chainsaw Man anime के खत्म हो जाने के बाद लगभग हम तीन आर्क्स कवर कर चुके हैं और वो तीनों ही आर्क कमाल के थे। मतलब ऐसा लग रहा था कि किसी इमोशनल रोलर कोस्टर पे हम लोग बैठे हैं। बट ये वाला आर्क बॉयज एंड गर्ल्स सबका बाप है। इसमें हमें इमोशनल सीन्स देखने को मिलेंगे, फाइटिंग सीन्स देखने को मिलेंगे एंड Chainsaw Man Series का पार्ट वन भी इस आर्क के साथ खत्म हो जाएगा और उसके बाद शुरू हो जाएगा पार्ट टू। लेकिन अगर तुम लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं बोलूंगा पहले ही कर दो, क्योंकि जो हमारी पिछली वीडियो थी गन डेविल आर्क वाली, उस पर तुम लोगों ने लाइक करे ही नहीं। लाइक सीरियसली यार, कितनी मेहनत से बनाई थी वो वीडियो। खैर मेहनत तो इस वीडियो में भी लगी है और वीडियो को स्टार्ट करते हैं, which is full control devil arc explained in Hindi. So previously gun devil arc में हम लोगों ने देखा था कि माकिमा के कुछ अल्टीरियर मोटिव्स की वजह से आकी उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है और एंड में एक गन फील्ड बन जाता है। उसके बाद फिर उसकी और देंजी की फाइट होती है, जो कि काफी इमोशनल फाइट थी, और एंड में आकी हायाकावा की मौत हो जाती है। और एग्जैक्टली वहीं से हमारी कहानी की शुरुआत होती है, जब देंजी और पावर साथ में बैठकर गेम्स खेल रहे होते हैं और साथ ही खाना भी खा रहे होते हैं। जिसके बाद देंजी पावर को बोलता है कि वो थोड़ी देर में आइसक्रीम को खरीद कर वापस आ जाएगा और साथ ही वो पावर के लिए राइस बॉल्स भी लेकर आएगा। फिर देंजी कुछ आइसक्रीम्स को खरीद लेता है और एक बेंच पर जाकर बैठ जाता है और उन्हें खाने लगता है। उसकी आइसक्रीम खत्म हो जाती है जिसके ऊपर लिखा था विनर, और ये देखते से ही देंजी बोलता है कि मैंने आकी को मार दिया और पूरी आइसक्रीम को अपने मुंह से बाहर निकाल देता है। फिर वो उसी बेंच के ऊपर लेट जाता है और सोचने लगता है कि कैसे वो आकी की डेथ के बाद बहुत ज्यादा दुखी हो गया है। इनफैक्ट उसे तो अब समझ भी नहीं आ रहा कि अब वो करेगा क्या। तभी वहां पर माकिमा आ जाती है और देंजी का हाथ पकड़ लेती है और बोलती है कि तुम्हारे हाथ काफी ठंडे हैं, और फिर बोलती है कि चलो देंजी तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। फिर वो दोनों ही माकिमा के घर चले जाते हैं। जैसे ही माकिमा गेट खोलती है, कई सारे डॉगीज उनके ऊपर कूद जाते हैं। माकिमा उन्हें खिलाने लगती है और देंजी भी उन डॉगीज के साथ मस्ती करने लगता है। फिर माकिमा उन दोनों के लिए ही चाय बनाकर लाती है और फिर देंजी के साइड में बैठकर उन डॉगीज के साथ खेलने लगती है। देंजी माकिमा को खेलते हुए और खुश होते हुए देखता है, जिससे वो काफी ज्यादा रिलैक्स्ड और टेंशन फ्री फील करता है। फिर माकिमा देंजी से बोलती है कि तुम्हें याद है गन डेविल को मारने के लिए मैंने तुम्हें एक विश के लिए बोला था, तो अब मुझे बताओ क्या है तुम्हारी विश। फिर देंजी कुछ देर के लिए चुप होकर सोचने लगता है कि आखिर उसे चाहिए क्या, और फिर देंजी बोलता है कि मुझे भी तुम्हारे डॉग्स की तरह तुम्हारा पेट बनना है। माकिमा उससे पूछती है कि इसका क्या मतलब है। तब देंजी बोलता है कि वो चाहता है कि कोई और उसके लाइफ के डिसीजंस ले और बस वो उन डिसीजंस को फॉलो करे, क्योंकि जैसे जैसे उसकी लाइफ में रिलेशंस और रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ी हैं और उसने खुद के जितने भी डिसीजंस लिए हैं उन सभी डिसीजंस का उसे सिर्फ पछतावा ही हो रहा है। जैसे कि आकी को मारना, अगर वो आकी को नहीं मारता तो वो कई सारे लोगों को मार देता। तो बस वो चाहता है कि माकिमा उसके सारे डिसीजंस ले ले और वो बिना किसी टेंशन के चैन की सांस ले। माकिमा उससे पूछती है कि क्या तुम सच में यही चाहते हो, जिस पर देंजी बिना किसी भी रिएक्शन के हाँ बोलता है। एंड इस पैनल से हमें पता चलता है कि देंजी पहले से अब कितना ज्यादा बदल गया है। पहले उसका गोल सिर्फ खाना पीना और लड़की था, लेकिन अब वो लाइफ की ऐसी स्टेज में है जब उसे कुछ पता ही नहीं है कि आगे क्या करना है। फिर माकिमा उसे कुछ डॉग जैसी चीजें करने के लिए बोलती है, जैसे कि शेक हैंड और वो सब। देंजी वो सारी चीजें परफॉर्म करता है और माकिमा इसके बदले में उसे शाबाशी देती है और उसके सर पर अपना हाथ फेरती है। और फिर देंजी सोचता है कि जब वो खुद कोई फैसला नहीं लेता, माकिमा लेती है, तब वो कितना ज्यादा रिलैक्स्ड फील करता है। फिर सडनली गेट खटखटाने की आवाजें आती है और माकिमा देंजी को बताती है कि उसने पावर को पहले ही बुलवा लिया था और अभी गेट के बाहर पावर ही खड़ी है। देंजी उससे पूछता है लेकिन क्यों, जिस पर माकिमा बोलती है कि कुछ भी सोचो मत, बस जैसा मैं बोलती हूँ वैसा ही करो। और इसके जवाब में देंजी बिल्कुल एक डॉग की तरह वुफ करता है। फिर वो देंजी का हाथ पकड़ लेती है और उसे गेट की तरफ ले जाने लगती है और बोलती है कि तुम गेट को खोलोगे और मैं उसे मार दूंगी। देंजी वुफ बोलने ही वाला था, लेकिन वो बोलता है क्या कहीं तुम मजाक तो नहीं कर रही हो, जिसके रिस्पॉन्स में माकिमा बोलती है कि जल्दी से गेट को खोलो। फिर देंजी धीरे धीरे गेट की तरफ बढ़ता है और गेट को खोलने ही वाला था, तभी उसके दिमाग में आता है दरवाजे को बिल्कुल मत खोलना, बिल्कुल वैसे ही जैसे उसे सपनों में आता है। लेकिन फिर भी देंजी गेट को खोल देता है और ये रियलाइज करता है कि कल तो उसका बर्थडे है तो पावर उसके लिए केक लाई होगी। गेट खोलते ही उसकी नजर पड़ती है पावर पर, जो कि केक लेकर उसके सामने खड़ी थी और बस पावर कुछ बोलने ही वाली थी, उससे पहले ही माकिमा आती है और बोलती है बैंग। एंड हम देखते हैं कि लिटरली पावर मर चुकी है। माकिमा ने लिटरली पावर को मार दिया। पावर की आधी बॉडी फट जाती है और उसका सिर्फ सर और पैर ही बचते हैं। देंजी की आंखों के सामने पावर का सर उसके पैरों में गिर जाता है। देंजी जो कि अब पूरी तरीके से शॉक था और समझ नहीं पाता है कि क्या ये सच में हो रहा है। माकिमा उसके हाथ को पकड़ती है और बोलती है कि चलो देंजी अब अच्छे बच्चे की तरह अंदर चले जाओ। देंजी कुछ बोलना चाहता है लेकिन उसके मुंह से एक भी वर्ड नहीं निकलता। माकिमा फिर पावर की डेड बॉडी के ऊपर गेट को बंद कर देती है और देंजी को लेकर अंदर चली जाती है। देंजी जिसे कुछ भी यकीन नहीं हो रहा था वो माकिमा से पूछता है कि क्या ये सपना है। फिर माकिमा देंजी की गोद में आ जाती है और जोर जोर से हंसने लगती है और देंजी से अपनी शर्ट उतारने के लिए बोलती है। जब देंजी अपनी शर्ट उतार देता है तब वो देंजी के चेस्ट पर लगी कॉर्ड से खेलने लगती है और उसे बताती है कि देंजी और पोचिता के बीच में जो भी हुआ है वो सब एक कॉन्ट्रैक्ट है। फिर माकिमा उसे बताती है कि उसी ने उसे एक बड़ा भाई दिया यानी कि आकी, एक छोटी बहन दी यानी कि पावर, एक फैमिली दी, एक जॉब दी, एक करियर दिया और उसके बाद एक ही झटके में उससे सब कुछ छीन लिया। देंजी घबराते हुए पूछता है कि लेकिन ऐसा क्यों, जिस पर माकिमा बोलती है कि अब तुम्हें अपने पापों की सजा मिलेगी। और माकिमा बोलती है कि अब जब भी देंजी खुश होगा तब उसकी सारी खुशियां माकिमा छीन लेगी। माकिमा बताती है कि उसने देंजी के पास्ट में देखा, उन मेमोरीज को देखा जो कि उसने दरवाजे के पीछे छुपा कर रखी थी, जिन्हें खोलने के लिए हमेशा पोचिता उसे मना करता है। माकिमा फिर उसे देंजी के पास्ट के बारे में बताती है कि देंजी ने अपने फादर को खुद ही मारा था सेल्फ डिफेंस में, क्योंकि उसके पापा काफी ज्यादा अल्कोहलिक थे और हमेशा की तरह उन्होंने उस दिन भी नशा कर रखा था, जिसके बाद देंजी उन्हें सेल्फ डिफेंस में मार देता है। लेकिन उस सेल्फ डिफेंस में हुए मर्डर को मैनिपुलेट कर देते हैं और एक सुसाइड की तरह दिखा देते हैं ताकि वो लोग देंजी से उसके फादर का कर्जा ले सके।
माकिमा उसे बताती है कि उसने अब फाइनली गेट को खोल लिया है और गेट को खोलते ही देंजी ये एक्सेप्ट कर लेता है कि वो एक नॉर्मल लाइफ जीने के लिए हकदार नहीं है, क्योंकि अगर वो चाहता और गेट नहीं खोलता तो पावर और आकी दोनों की लाइफ को बचा सकता था। फिर माकिमा बचपन के देंजी से पूछती है कि क्या इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम एक नॉर्मल लाइफ डिजर्व करते हो, जिस पर बचपन का देंजी बोलता है बिल्कुल नहीं। फिर सीन शिफ्ट होता है अगले दिन पर, जहाँ पर ऐसा लगता है कि सब कुछ नॉर्मल चल रहा है। माकिमा उसका ब्रेकफास्ट खा रही होती है और देंजी उस सोफे पर लेटा हुआ होता है। फिर माकिमा अपनी यूनिफॉर्म को पहनती है और देंजी को बाहर लेकर जाती है, जहाँ पर कई सारे डेविल्स लाइन बनाकर बैठे हुए थे, जैसे कि वॉयलेंस फील्ड और शार्क फील्ड वगैरह, जिस पर माकिमा उसे बताती है कि ये सारे चेनसो मैन डेविल के फॉलोअर्स हैं और इन सभी ने अपनी जान पर खेलकर तुम्हारी जान को बचाया है। एकदम से ही बिल्डिंग में ब्लास्ट हो जाता है और माकिमा के ऊपर हमला हो जाता है और ये हमला करवाया था किशिबे ने, जिसका मेन मोटिव था माकिमा को मारना। कुछ हंटर्स आते हैं और माकिमा पर गोलियां चला देते हैं, जिससे माकिमा की हालत खराब हो जाती है। फिर बाहर खड़े कुछ हंटर्स चाकू हाथ में लेते हैं और अपने गले को काट लेते हैं और बोलते हैं कि हेल डेविल हमारी जान के बदले माकिमा को हेल में समन कर लो। जिसके बाद माकिमा बोलती है कि प्लीज मुझे बचाओ चेनसो मैन, जिससे देंजी की इंटेस्टाइन्स बाहर निकल जाती है और उसके गले में लपट जाती है। जिन डेविल हंटर्स ने खुद को सैक्रिफाइस किया था वो सब मरने लगते हैं और फिर उन सभी की लाश के अंदर से निकलता है हेल डेविल। फिर देंजी हेल डेविल के सामने खड़ा होता है और अपनी कॉर्ड को खींच लेता है और खुद को चेनसॉ डेविल में ट्रांसफॉर्म कर लेता है और हेल डेविल के टुकड़े टुकड़े कर देता है। और फिर हम ये एक एपिक पैनल देखते हैं जिसमें चेनसॉ डेविल खड़ा हुआ है और हेल डेविल पूरा खून खून हो चुका है और हमें चेनसॉ डेविल का रियल फॉर्म भी देखने को मिलता है। और पर्सनली मुझे काफी पसंद आया, बस उसके चार हाथ हैं जो कि बहुत अच्छा नहीं है, बट खैर। तभी एक डेविल हंटर अपने हाथ को काटता है और हेल डेविल को पिला देता है और हेल डेविल को रिवाइव कर देता है। तभी एक गेट खुलता है जिसमें से एक हाथ निकलता है और वो चेनसॉ डेविल को मसल देता है, जिससे चेनसॉ डेविल हेल में टेलीपोर्ट हो जाता है। और ये सारी चीजें पास ही की बिल्डिंग में माकिमा देख रही होती है, लेकिन तभी वहां पर किशिबे आ जाता है जो कि माकिमा की तरफ अपनी गन को पॉइंट कर देता है। फिर माकिमा बताती है कि उसे गोली मार देने से कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसका जापानीज गवर्नमेंट के साथ ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिससे अगर उसे कोई भी डैमेज होता है तो वो डैमेज किसी भी जापान के रैंडम इंसान के पास ऐसा का ऐसा ट्रांसफर हो जाएगा। फिर किशिबे माकिमा से सीरियस होकर पूछता है कि तुम आखिर हो क्या, जिस पर माकिमा बोलती है कि वो चेनसॉ डेविल की फैन है। वहीं दूसरी तरफ चेनसॉ डेविल हेल के कई सारे डेविल्स को गाजर मूली की तरह काट रहा होता है और माकिमा बताती है कि चेनसॉ मैन एक्चुअली में हेल का हीरो है। और माकिमा बताती है कि जब भी चेनसॉ डेविल किसी और डेविल को खाता है उससे खाए हुए डेविल का नाम हर जगह से गायब हो जाता है। और यही कुछ उन कारणों में से एक है कि कई सारे डेविल चेनसॉ डेविल को अपना भगवान मानते हैं। एंड इस पैनल से हमें पता चलता है कि बीम क्यों देंजी से इतना चिपकता था और उसे लॉर्ड चेनसॉ बुलाता था। एनीवेज किशिबे माकिमा से बोलता है कि ऐसी पावर किसी के पास हो ही नहीं सकती। फिर माकिमा किशिबे से पूछती है कि तुम नाजीज के बारे में क्या जानते हो, जिस पर किशिबे बोलता है कि नाजीज क्या है, जिस पर माकिमा और ब्रीफ में बताती है कि चेनसो मैन की पावर्स बहुत ज्यादा खतरनाक है, उन पावर्स का यूज करके एक बहुत ही अच्छी दुनिया को बनाया जा सकता है। और फिर माकिमा उसकी कंट्रोल डेविल की पावर्स के बारे में बताती है कि वो हर उस बीइंग को कंट्रोल कर सकती है जो कि वो समझती है उससे इंफीरियर है, मतलब जो भी माकिमा से नीचे होगा वो उसे कंट्रोल कर सकती है। लेकिन चेनसॉ डेविल की पावर्स को यूज करके उसे कंट्रोल करने के लिए माकिमा को चेनसॉ डेविल को हराना होगा और चेनसॉ डेविल को हराने के बाद माकिमा उसकी पावर्स का यूज करेगी और एक ऐसी दुनिया को बनाएगी जो कि इस दुनिया से लाख गुना बेहतर होगी। फिर किशिबे उससे पूछता है कि क्या हो अगर तुम उससे हार जाओ, जिस पर माकिमा जवाब देती है कि चेनसॉ डेविल से हारना एक सम्मान की बात है, ऊपर से माकिमा उसकी फैन भी है तो उसके शरीर का हिस्सा बनना उसके लिए गर्व की बात होगी। फिर माकिमा वापस से दरवाजे की तरफ देखने लगती है जिसमें से एकदम से चेनसॉ डेविल निकलता है बहुत सारे खून के साथ। माकिमा फिर नीचे पड़ी तलवार को उठा लेती है और किशिबे अपनी गन को लेकर तैयार होता है, लेकिन इतने में ही चेनसॉ डेविल माकिमा को काट देता है और फिर चेनसॉ डेविल किशिबे की तरफ देखता है, लेकिन उसे एकदम से किसी की चिल्लाने की आवाजें आती है तो फिर वो वहां से चला जाता है। फिर हमें एक बर्गर रेस्टोरेंट दिखाया जाता है जहां पर कोबेनी काम करती है। वहां के एम्प्लॉयज कोबेनी को फोर्स करते हैं कि वो उनके फैमिली बर्गर रेस्टोरेंट के लिए एक बर्गर डांस करे और उसके लिए वो उसे काफी परेशान भी करते हैं। तभी कोबेनी अपने मन में ये बोलती है कोई मुझे बचाओ, एंड वहां पर सडनली डेंजी आ जाता है जो कि बेसिकली चेनसॉ डेविल है। कोबेनी के को वर्कर्स चेनसो मैन को देखकर डर जाते हैं। वहां पर एक बैठा हुआ कस्टमर वहां से भागने की कोशिश करता है, लेकिन चेनसो मैन उसे खत्म कर देता है। फिर चेनसो मैन वहां पर एक सीट पर जाकर बैठ जाता है और एक हैमबर्गर ऑर्डर करता है। कोबेनी और बाकी के स्टाफ मेंबर्स जो कि बुरी तरीके से डरे हुए थे, अब जैसे तैसे हैमबर्गर को बनाते हैं और कोबेनी उसे सर्व करने जाती है, लेकिन उससे पहले ही वो डर कर गिर जाती है और पूरा हैमबर्गर चेनसो मैन के ऊपर फेंक देती है। लेकिन चेनसो मैन इस पर कुछ भी रिएक्ट नहीं करता है, जिससे स्टाफ मेंबर और भी ज्यादा डर जाते हैं। फिर दूसरी बार कोबेनी फिर से हैमबर्गर लेकर जाती है, लेकिन इस बार फिर से वो गिर जाती है। ये देखकर कोबेनी का बॉस बोलता है कि मैं समझ गया, अभी तक जो भी हो रहा था ये सब प्रैंक था और बस अब मुझे कोई हिडन कैमरा ढूंढना है जो कि यहीं कहीं लगा होगा। लेकिन चेनसो मैन इंस्टेंटली उसका सर काट देता है। फिर चेनसो मैन को याद आता है कि उसे हमेशा से एक लड़की के साथ डेट पर जाना था, इसीलिए वो कोबेनी को उठाता है और वहां से बाहर ले जाता है। फिर वो दोनों ही आइसक्रीम खाते हैं और उनके सामने जो भी आता है चेनसो डेविल उन्हें काट देता है। फिर चेनसो मैन कोबेनी को एक डांस डांस रेवोल्यूशन मशीन के ऊपर ले जाता है और उससे बोलता है कि अब तुम डांस करो। कोबेनी जो कि बुरी तरीके से डरी हुई थी, अब वो डांस करना शुरू कर देती है। फिर चेनसो मैन वहां से चला जाता है और एक बिल्डिंग की छत पर आकर बैठ जाता है, जहां पर वो देखता है जस्ट सामने उसकी माकिमा खड़ी होती है। फिर एकदम से सात डेविल हंटर्स चेनसो मैन को चारों तरफ से घेर लेते हैं, जिनमें से चार लोग बोलते हैं कि वो माकिमा को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं और अगर वो चेनसो मैन को मार देंगे तो माकिमा उनके साथ डेट पर जाएगी। उनमें से बाकी के जो तीन लोग होते हैं वो होते हैं कटाना मैन, क्वांगसी और रीजे। ये सारे लोग पहले ही मर चुके थे, लेकिन फिर भी किसी तरीके से ये ज़िंदा हैं। और माकिमा उन सभी को देंजी पर हमला करने के लिए बोलती है। एंड हमें पता चलता है वो सारे के सारे एजेंट्स हाइब्रिड थे। सारे डेविल्स चेनसो मैन पर हमला कर देते हैं और चेनसो मैन उबासी लेता है। जैसे ही वो लोग चेनसो मैन को टच करते हैं, सभी के सभी दूर फिका जाते हैं। फिर चेनसो मैन अपनी पावर्स का शो ऑफ़ करते हुए सारे हाइब्रिड डेविल्स की बारह बजा देता है। फिर रीजे उसे ब्लास्ट की मदद से हवा में ले जाती है, लेकिन इससे पहले वो कुछ भी कर पाती चेनसो मैन उसे काट देता है। फिर स्पीयर हाइब्रिड देंजी की तरफ़ एक स्पीयर फेंकता है और दूसरी तरफ़ माकिमा भी अपनी बैंग पावर से देंजी पर एक इनविजिबल फोर्स लगाती है। बिल्कुल वैसा ही जैसा उसने पावर के साथ किया था। देंजी उससे बहुत दूर हवा में उड़ जाता है और ऐसा ही माकिमा पाँच से छह बार करती है, जिससे देंजी अर्थ के एटमॉस्फेयर से ही बाहर निकल जाता है। और माकिमा बोलती है कि मैं भी देखती हूँ तुम कितनी देर तक बिना ऑक्सीजन के ज़िंदा रह पाते हो। अब चेनसो मैन जो कि लगभग स्पेस में आ चुका था, अपने सीने में कैजुअली हाथ डालता है और अपने दिल को बाहर निकालकर नीचे फेंक देता है। जैसे ही उसका हार्ट ज़मीन पर गिर रहा होता है, अपने आप उस दिल के अराउंड एक चेनसो मैन फॉर्म हो जाता है। अब चेनसो मैन बहुत ही स्पीड से नीचे आ रहा था, तभी वो अपनी चेन सॉस को अलग अलग डायरेक्शन में फेंक देता है और सारे हाइब्रिड डेविल्स और माकिमा को उनमें बाँध लेता है। वो सबको अपनी तरफ़ खींचता है और एक ही सेकंड में काट देता है। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कोबेनी को, जो कि डांस डांस रेवोल्यूशन मशीन के ऊपर काफ़ी देर से डांस कर रही थी और फाइनली उसे एक परफेक्ट स्कोर भी मिल जाता है। वो रुकती है और फिर पीछे देखती है, जहाँ पर चेनसो मैन आराम से बैठा हुआ था और कोबेनी की तरफ़ देख रहा था। फिर एक बिल्डिंग के ऊपर से माकिमा बोलती है कि अभी तक चेनसो मैन ने मुझे 26 बार मार दिया है, लेकिन हर बार के साथ चेनसो मैन और भी ज़्यादा कमज़ोर होता जा रहा था। फिर कोबेनी चेनसो मैन की तरफ़ देखती है और चेनसो मैन की बॉडी से अब खून आने लगा था। फिर हमें एक रैंडम टीवी में दिखाया जाता है कि न्यूज़ चैनल पर एक न्यूज़ एंकर बोल रहा है कि अभी की लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि चेनसो मैन ने गन डेविल को हरा दिया है और इस बात से खुश होकर कई सारे लोग खुशियाँ मना रहे हैं, चेनसो मैन के नाम के नारे लगा रहे हैं और सड़कों पर उतरकर उसके लिए सपोर्ट दिखा रहे हैं। सिर्फ़ जापान में ही नहीं, दुनिया भर में लोग चेनसो मैन के फ़ैन हो चुके हैं। हम लोग देखते हैं टीवी पर कई सारे लोग बोलते हैं कि चेनसो मैन ने एक दिन मुझे बचाया था, जैसे कि कटाना मैन से, बैड डेविल से और एक्सेट्रा। अब लोग जितना ज़्यादा सपोर्ट दिखा रहे थे, उतना ही ब्लड चेनसो मैन की बॉडी से निकलने लगता है। बेसिकली ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि अब लोग ज़्यादातर उसे पसंद करने लगे हैं और लोगों में से उसका डर कम हो चुका है। और चेनसो मैन की स्टोरी में एक फॉर्मूला है कि जितने ज़्यादा लोग किसी चीज़ से डरेंगे, उतना ज़्यादा उस चीज़ का डेविल पावरफुल होता जाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल डार्कनेस, सारे लोगों को डार्कनेस से डर लगता है और कई लोग तो बहुत ज़्यादा ही डरते हैं, इसीलिए डार्कनेस डेविल इतना ज़्यादा पावरफुल है। फिर माकिमा एंजल डेविल की पावर्स का यूज़ करती है और हज़ार सालों की लाइफ फोर्स का यूज़ कर कर एक स्पीयर को बनाती है। फिर एक काफ़ी खतरनाक सा ब्लैक सर्कल हमें दिखाया जाता है, जिसके आगे पीछे तीन ह्यूमनॉइड फिगर्स होते हैं और ये सीन काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। माकिमा उस स्पीयर को चेनसो मैन की तरफ़ फेंकने की बजाय कोबेनी की तरफ़ फेंक देती है, लेकिन जस्ट इन टाइम कोबेनी को वो हिट करता उससे पहले ही चेनसो मैन आकर उसे बचा लेता है। अब क्योंकि चेनसो मैन बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया था, ऊपर से ये पावरफुल अटैक, तो अब चेनसो मैन की हालत बहुत खराब हो जाती है। फिर हम देखते हैं पावर को, जो कि कई सारे ब्लड और ऑर्गन्स के ऊपर लेटी हुई थी। पोचिता उसके पास आता है और उसे नींद से जगाता है। पोचिता पावर से बोलता है कि क्योंकि देंजी ने पावर का ब्लड पिया हुआ था, इसीलिए पावर का थोड़ा सा हिस्सा देंजी के अंदर अभी भी जिंदा था, लेकिन ज्यादा देर तक नहीं। अगर कुछ भी नहीं किया गया तो देंजी मर जाएगा और देंजी के साथ साथ ही पावर भी मर जाएगी। और पोचिता हमें बताता है कि जब भी कोई डेविल अपने से पावरफुल डेविल का फ्लैश खाता है तब वो डेविल बहुत ज्यादा ताकतवर हो जाता है। तो पोचिता पावर से बोलता है कि वो उसका फ्लैश खा ले और इसके बदले में देंजी को बचा ले, जिस पर पावर बोलती है बिल्कुल, वैसे भी देंजी मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। फिर माकिमा पब्लिक सेफ्टी के कई सारे एजेंट्स के साथ चेनसो मैन की तरफ बढ़ने लगती है और चेनसो मैन जो कि खून से लथपथ जमीन के ऊपर पड़ा हुआ था अब हिल भी नहीं पाता है। जैसे जैसे माकिमा उसके पास आने लगती है चेनसो मैन उठने की कोशिश करता है, लेकिन क्योंकि लोग उसे इतना ज्यादा सपोर्ट कर रहे थे इस वजह से वो और भी कमजोर होता जाता है। लेकिन एकदम से ही पावर चेनसो मैन के मुंह के अंदर से बाहर निकलती है और इस बार पावर अपने डेविल फॉर्म में होती है जो कि काफी खतरनाक लग रहा है। वो बाहर निकलते से ही माकिमा और पब्लिक सेफ्टी के सारे लोगों पर हमला कर देती है और उन सभी के ब्लड को वेपन्स में कन्वर्ट कर देती है। लेकिन माकिमा खुद को बहुत ही आसानी से हील कर लेती है और ज़ॉम्बी डेविल को बुलवा लेती है जो कि सारे पब्लिक सेफ्टी मेंबर्स को ज़ॉम्बी में कन्वर्ट कर देता है और पावर उन सभी से लड़ना शुरू कर देती है। लेकिन फिर माकिमा पावर को एक ऑफर देती है कि अगर वो देंजी को उसके हवाले कर देगा तो वो माकिमा को छोड़ देगी और उसे मारेगी नहीं, उल्टा वापस से पब्लिक सेफ्टी में जगह दिलवाएगी और वापस से पहले जैसी लाइफ ऑफर करेगी। पावर इस डील के बारे में सुनते ही मान जाती है और चेनसो मैन को माकिमा के हवाले कर देती है और बोलती है कि इस बेवकूफ को एक्चुअली मैंने आप ही के लिए तो पकड़ा था। फिर हमें एक दुखी पोचीता दिखाया जाता है जो कि पावर की इस हरकत से काफी उदास होता है। फिर माकिमा पावर को उसे नीचे रखने के लिए बोलती है, जिस पर फिर पावर को वो सारी चीजें याद आने लगती है, वो सारी मेमोरीज उसके सामने आ जाती है जो कि उसने देंजी के साथ बिताई थी। माकिमा के फिर से बोलने के बाद भी जब पावर कुछ नहीं करती है तब माकिमा को गुस्सा आने लगता है, लेकिन पावर उल्टा माकिमा पर ही हमला कर देती है और देंजी को लेकर वहां से भाग जाती है। सडनली कई सारे ज़ॉम्बीज पावर के ऊपर गिर जाते हैं और उन सभी से फाइट करने के बाद हमें दिखाया जाता है कि पावर बहुत बुरी हालत में चेनसो मैन को जैसे तैसे वहां से लेकर भाग रही होती है, इनफैक्ट घसीट रही होती है। फिर वो देंजी को एक कचरे की पेटी में लेकर गिर जाती है एंड हम लोग पावर और देंजी को एक दूसरे के ऊपर ह्यूमन फॉर्म में देखते हैं, जहां पर पावर देंजी को देखकर काफी ज्यादा खुश होती है और वो उसे गले लगाती है और बताती है कि उसने देंजी को बचा लिया। पावर उसे बोलती है कि अब वो ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह पाएगी और इसीलिए वो देंजी के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करती है कि पावर के मरने के बाद देंजी ब्लड डेविल को ढूंढेगा और उसके साथ वापस से दोस्त बन जाएगा ताकि वो लोग एक दिन फिर से नॉर्मल बडीज बन जाए। और इसके बदले में पावर देंजी को अपना ब्लड भी दे देती है। फिर देंजी एकदम से होश में आता है और घबराकर उस डब्बे से बाहर निकलता है और पावर के बारे में सोच रहा होता है, लेकिन वो साइड में देखता है कि किशिबे बैठा हुआ है जो कि देंजी से पूछता है कि वो देंजी है या चेनसो मैन, क्योंकि अगर वो सच में देंजी है तो वो उसे माकिमा से बचाने के लिए एक जगह पर ले जाएगा, जिस पर देंजी किशिबे को एक विक्ट्री साइन दिखा देता है, मतलब हाँ बोल देता है। फिर किशिबे देंजी और कोबेनी दोनों को ही एक सेफ अंडरग्राउंड जगह पर लेकर आ जाता है, जहां पर देंजी टीवी में देखता है कि कई सारे लोग उसके नाम के नारे लगा रहे हैं और बहुत सारे लोग चेनसो मैन के फैन हो चुके हैं। देंजी ये सब देखकर काफी ज्यादा इमोशनल हो जाता है और जोर जोर से रोने लगता है। किशिबे से पूछते हुए कि अब उसे क्या करना चाहिए। वो सिर्फ एक नॉर्मल लाइफ चाहता था, लेकिन उसे वो भी नहीं मिली। वो चाहता था कि कई सारे लोग उसे चेनसो मैन के नाम से बुलाएं और उसके फैंस हों, जो कि अब हो चुका है, लेकिन फिर भी उसे मजा नहीं आ रहा। और बोलता है कि उसे नॉर्मल लाइफ के साथ पांच पांच गर्लफ्रेंड चाहिए, नहीं दस गर्लफ्रेंड चाहिए। और किशिबे की तरफ देखते हुए बोलता है कि मुझे चेनसो मैन बनना है। किशिबे कुछ देर के लिए कुछ नहीं बोलता और फिर बोलता है कि अगर देंजी चेनसो मैन बनता है जिससे उसे काफी ज्यादा अटेंशन मिल जाएगी तो माकिमा उसे कहीं ना कहीं से ढूंढ लेगी और मार देगी। मतलब अगली बार जब वो उसके हाइब्रिड फॉर्म में होगा तब वो आखिरी बार उसके हाइब्रिड फॉर्म में होगा। फिर जब किशिबे और कोबिनी सो जाते हैं तब रात में अकेला बैठकर देंजी टीवी देखता है, जिस पर चेनसो मैन की न्यूज चल रही होती है। उसके दिमाग में सिर्फ माकिमा होती है कि कैसे माकिमा ने उसका सब कुछ खत्म कर दिया, लेकिन फिर भी वो माकिमा को उतना ही पसंद करता है। लेकिन अब उसके पास माकिमा को मारने के अलावा और कोई चारा नहीं है। लेकिन फिर वो सोचने लगता है कि माकिमा बहुत ज्यादा ही पावरफुल है, उसे मारना लगभग नामुमकिन है, तो देंजी कैसे उसे मारेगा। फिर काफी दिनों के बाद फाइनली वो दिन आता है जब चेनसो मैन वर्सेस माकिमा होने वाला था। देंजी एक ग्रेवयार्ड में एक ग्रेव के ऊपर बैठा होता है और सामने से माकिमा और उसके साथ कई सारे पब्लिक सेफ्टी के मेंबर्स आ रहे होते हैं और उन सभी के बीच में फिर से एक बैटल स्टार्ट हो जाता है जिसमें वो कई सारे हाइब्रिड्स को मार देता है। लेकिन एकदम से ही कई सारे ज़ॉम्बीज उसके ऊपर आ जाते हैं और तभी फ्लेम थ्रोवर हाइब्रिड सारे ज़ॉम्बीज को जला देता है, उनके साथ साथ देंजी को भी जला देता है। सडनली जलते हुए ज़ॉम्बीज के ढेर में से दो चेन्स बाहर निकलती हैं और अगले ही सेकंड हम देखते हैं कि फ्लेम थ्रोवर हाइब्रिड का गला देंजी काट देता है और वो डायरेक्टली क्वांगसी के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन क्वांगसी उसे समहाउ रोक लेती है। फिर क्वांगसी और देंजी की फाइट में देंजी समहाउ क्वांगसी को मार देता है, लेकिन फिर भी क्वांगसी ने देंजी को बहुत ज्यादा डैमेज कर दिया था। देंजी अब पूरी तरीके से खून में लथपथ हो चुका था और लगभग वो हार ही चुका था। वो अपने घुटनों के ऊपर बैठता है और फिर नीचे गिर जाता है, लेकिन माकिमा को मजा नहीं आता है तो वो अपने हाथ में छेद कर लेती है और देंजी को अपना ब्लड पिला देती है और बोलती है कि मैं तुम्हें पर्सनली अपने हाथों से मारना चाहती हूँ। फिर हम देखते हैं कि कई सारे पब्लिक सेफ्टी के मेंबर्स उसके पीछे लटके हुए हैं और बंधे हुए हैं उसके अंदर से निकलती चेन से। फिर वो देंजी के चेस्ट पर लगी कॉर्ड को खींच देती है और देंजी उठते से ही माकिमा का गला काट देता है और हम देखते हैं कि माकिमा का गला उसकी जगह पर वापस आ जाता है और उसके पीछे जो पब्लिक सेफ्टी के मेंबर्स थे उनमें से एक का गला कट जाता है। और हमें पता है कि कंट्रोल लेवल की पावर्स में से एक पावर ये भी है कि जो भी उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है वो अपना डैमेज उसे ट्रांसफर कर सकती है, जैसा कि उसने प्रेसिडेंट के साथ भी कर रखा है। फिर देंजी और माकिमा का हैंड टू हैंड कॉम्बैट होना शुरू हो जाता है और माकिमा अपना पंच देंजी की बॉडी के आर पार कर देती है। फिर से देंजी को पंच मारती है और देंजी की हालत खराब हो जाती है। एंड फाइनली हम लोग देखते हैं ये एपिक पैनल जिसमें माकिमा देंजी की बॉडी से पोचिता को बाहर खींच लेती है। फिर माकिमा पोचिता को अपने हाथ में लेती है और उससे खेलने लगती है और बोलती है कि बहुत लंबे इंतजार के बाद अब तुम फाइनली मेरे हुए। फिर माकिमा पोचिता के हार्ट से बोलती है कि अब से हम लोग साथ में रहेंगे, साथ में खाएंगे, साथ में सोएंगे और हमेशा खुशी खुशी साथ में रहेंगे। माकिमा जहाँ पर बैठी हुई थी उससे थोड़ी ही दूर पीछे देंजी भी बैठा था, जो कि उठता है और अपने हाथ में चेनसॉ लेता है और माकिमा के सामने आकर उसे काट देता है। माकिमा ये नोटिस नहीं कर पाती और वो सोचती है कि ये क्या हुआ। इससे पहले माकिमा कुछ भी पूछ पाती, देंजी वापस से पोचिता को उठाता है और अपने सीने में लगा लेता है। माकिमा शौक में देंजी की तरफ देखती है और खून में लथपथ माकिमा समझ ही नहीं पा रही थी कि ये अभी अभी उसके साथ हुआ क्या। फिर देंजी बोलता है कि फाइनली माकिमा का ध्यान चूक गया और इसका फायदा उठाते हुए देंजी ने उसे खत्म कर दिया, लेकिन उसे बिल्कुल भी नहीं लगा था कि माकिमा उसकी इस फालतू की चाल में फंस जाएगी। फिर देंजी बताता है कि वो जो चेनसॉ जिससे उसने अभी अभी माकिमा को काटा है वो एक्चुअली में पावर के ब्लड से बना हुआ है और उसके इतनी देर तक बिना हार्ट के जिंदा रहने का कारण भी पावर का ब्लड ही है। फिर देंजी अपनी चेनसॉ को माकिमा की तरफ करता है और बोलता है सॉरी। फिर एक सीन शिफ्ट होता है जिसमें हमें देंजी के अपार्टमेंट को दिखाया जाता है। उस अपार्टमेंट के गेट पर किशिबे खड़ा होता है और बोलता है कि उसकी पीठ काफी ज्यादा दुखने लगी है, लगता है उसका बुढ़ापा आ चुका है। और फिर किशिबे देंजी से बोलता है कि क्या तुम अब तैयार हो और इसके बाद जो भी तुम्हें करना है वो सब कुछ तुम्हारे ऊपर है, और बोलता है कि तुमसे जितनी जल्दी हो सके इसे खत्म कर दो। फिर देंजी उसे बोलता है कि मैं जिस भी स्पीड में उसे खत्म करना चाहूँ उस स्पीड में करूंगा। फिर किशिबे वहां से चला जाता है ये बोलते हुए कि अगर तुम जिंदा बचे तो हम फिर मिलेंगे, क्योंकि मैं जितने भी पब्लिक सेफ्टी के मेंबर से मिला हूँ सब एक ना एक दिन मर गए हैं और जितने नहीं मरे हैं तुम उन सभी में बेस्ट हो और तुम डेविल हंटर होने के लिए काफी ज्यादा सूट करते हो। <laughs> बॉयज एंड गर्ल्स। फिर देंजी अपार्टमेंट के अंदर जाता है खुद से बात करते हुए कि उसे काफी ज्यादा भूख लग रही है। फिर वो अपने फ्रिज को खोलता है, उसमें से एक मीट का पैकेट निकालता है और खुद ही से बोलता है कि इतना सब कुछ हो गया लेकिन फिर भी वो माकिमा को पसंद करता है। फिर वो खाना बनाना शुरू कर देता है और बोलता है कि वो जो भी माकिमा ने किया उसके लिए उसे माफ नहीं कर सकता। फिर वो सोचने लगता है कि इतना कमाल का आइडिया आखिर मेरे दिमाग में आया कैसे, मैंने जितना सोचा था उससे काफी आसानी से मैंने माकिमा को मार दिया। फिर देंजी का खाना कंप्लीट हो जाता है और वो टेबल पर लेकर उसे बैठ जाता है, जिसके एक बाउल में राइस होते हैं और एक बाउल में होता है सूप और एक बाउल में होते हैं मीट के कुछ टुकड़े। फिर वो जापानीज स्टाइल में खाना खाना शुरू करता है, हाथ जोड़ता है और फिर सूप पीता है और बोलता है कि ये सूप तो काफी ज्यादा टेस्टी था। फिर वो राइस बाउल में से राइस उठाता है और उसे खाता है, फिर बोलता है कि राइस भी बहुत ज्यादा टेस्टी है। फिर वो मीट में से एक टुकड़ा उठाता है और खा लेता है और फिर बोलता है कि अभी अभी जो उसने टेस्ट किया वो बिल्कुल वैसा ही था जैसा माकिमा का टेस्ट है। ओ भाई साहब नहीं यार, जिन लोगों को समझ में नहीं आया भाई क्या कर रहे हो यार तुम, ध्यान से नहीं देख रहे हो क्या वीडियोस को। देंजी ने लिटरली अभी अभी माकिमा को खाया है। जब वो उसे सॉरी बोलता है तब उसे काट देता है और अपने फ्रिज में उसके मीट के टुकड़े रख लेता है। और किशिबे भी इसी की बात कर रहा था भाई साहब, डैम it. मतलब यार तात्सुकी फुजिमोटो ने कितनी अच्छी तरीके से एग्जीक्यूट किया है इस लास्ट वाले पैनल को और सिर्फ एक ही लाइन से पूरी स्टोरी को एक्सप्लेन कर दिया। खैर फिर हम लोग स्टोरी में देखते हैं कि अब जितने भी डॉग्स माकिमा के पास थे देंजी उन सभी को अडॉप्ट कर लेता है और एक दिन उन्हें वॉक पर ले जाता है, जहां पर उसे किशिबे मिलता है। वो किशिबे के पास में आकर बैठ जाता है और पास ही के कई सारे बच्चे आकर उन डॉग्स के साथ खेलने लगते हैं। तभी वहाँ पर एक छोटी सी बच्ची आ जाती है जो कि भी डॉगीज के साथ खेलने लगती है। फिर देंजी किशिबे को बताता है कि उसने पूरी तरीके से माकिमा को खा लिया है और माकिमा रिवाइव भी नहीं हुई है। इस पर किशिबे पूछता है कि आखिर तुमने माकिमा को मारा कैसे, जिस पर देंजी बोलता है कि जब मैंने उस पर अटैक किया तब मैं उसे मारना बिल्कुल भी नहीं चाहता था। इनफैक्ट जब मैंने माकिमा को खाया तब वो एक तरीके से प्यार ही था। एंड अगर तुम लोग भी कंफ्यूज हो कि आखिर उसने माकिमा को मारा कैसे और माकिमा एंड में रिवाइव क्यों नहीं हुई, तो ऐसा इसलिए क्योंकि जिस चेनसॉ से उसने माकिमा को काटा था वो चेनसॉ बेसिकली पावर के ब्लड से बनी थी और इसी वजह से माकिमा की हीलिंग एबिलिटीज काफी ज्यादा स्लो हो गई थी। फिर वो छोटी लड़की आती है और देंजी के हाथ को काट लेती है एंड इंस्टेंटली देंजी को रियलाइज होता है कि ये तो मिस माकिमा है। फिर हम उस लड़की का मुंह देखते हैं जिसकी आंखों में भी वो टारगेट लाइक स्ट्रक्चर होता है। फिर किशिबे बताता है कि ये छोटी लड़की बेसिकली कंट्रोल डेविल है और ये हमें रिसेंटली ही चाइना में मिली थी और बताता है कि ये माकिमा नहीं है, बस कंट्रोल डेविल है और उसके पास माकिमा की कोई भी मेमोरीज नहीं है। और फिर देंजी के पूछने पर वो छोटी लड़की अपना नाम बताती है which is नायुता। और फिर किशिबे देंजी को बताता है कि अगर वो इस लड़की को गवर्नमेंट को दे देंगे तो इस बात की बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज हैं कि वो वापस से माकिमा की तरह ही बन जाएगी, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि गवर्नमेंट से बचकर तुम इस लड़की को आज से संभालोगे। देंजी इस पर सोचता है कि वो काफी ज्यादा बिजी हो जाएगा और उस लड़की से पूछता है कि तुम्हें खाने में क्या पसंद है, जिस पर वो लड़की बोलती है कि ब्रेड। और फिर देंजी थोड़ा सा रिलैक्स होता है और बोलता है कि इस लड़की के साथ रहना इतना भी महंगा नहीं होगा। एंड फिर हम देखते हैं कि नायुता को अपनी पीठ पर बिठाकर कई सारे डॉगीज के साथ देंजी वापस से अपने घर चला जाता है। घर पे रात में जब वो लोग सो रहे होते हैं तब पोचिता देंजी के सपने में आता है और उसे बताता है कि उसका सपना था कि कोई उसे गले लगाए, जिस सपने को देंजी ने पूरा कर दिया। अब पोचिता चाहता है कि वो भी कंट्रोल डेविल के सपने को पूरा करे, यानी कि उसे बहुत सारा प्यार दे। एंड फिर एक सीन शिफ्ट होता है जिसमें हम लोग एक अननोन डेविल को देखते हैं जो कि कई सारे लोगों पर हमला कर देता है और भीड़ के बहाव से दूसरी तरफ जाता हुआ देंजी अपने चेस्ट पर लगी कॉर्ड को खींचता है और स्माइल देता है। एंड इस पैनल के साथ चैप्टर और कंट्रोल डेविल आर्क दोनों ही खत्म हो जाते हैं। बट यहाँ पर नोटिस करने वाली बात यह है कि अभी देंजी ने हाई स्कूल की ड्रेस पहन रखी है, तो इस बात की बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज हैं कि पार्ट टू में देंजी हाई स्कूल भी जाएगा। खैर चेनसो मैन पार्ट टू तुम लोगों को मेरे चैनल पर जल्द ही देखने को मिलने वाला है और अगर मैंने वीडियो को अपलोड कर दिया होगा तो एंड स्क्रीन पर आ रही होगी। एंड बस गाइज आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। एंड चेनसो मैन पार्ट वन के खत्म होने के साथ साथ मैं तुम सभी लोगों से thank you बोलना चाहता हूँ क्योंकि तुम लोगों ने इस सीरीज पर बहुत ही अच्छा सपोर्ट दिखाया, जिस वजह से मैं चेनसो मैन सीरीज के पार्ट टू को भी कवर करने वाला हूँ। सो बस गाइज आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you, thank you for watching this video.